गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे हिन्दी व्याकरण में पाठ नौ, क्रिया। तो जैसे कि यहाँ पे कुछ वाक्य दिए गए हैं, उनको पहले हम पढ़ लेते हैं। जैसे रोज स्नान करे, साफ़ वस्त्र पहने, संतुलित भोजन खाए, प्रतिदिन दूध पिए, ताज़ा फल व सब्ज़ियाँ खाएँ, नियमित रूप से व्यायाम करें। तो इन चित्रों में जो जिन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है इन वाक्यों में, जैसे करे तो अर्थात करना, पहने अर्थात पहनना, खाए अर्थात खाना, पिए अर्थात पीना, शब्दों से काम के करने या होने का पता चलता है, अतः ये क्रिया शब्द है। तो हम क्रिया की परिभाषा कैसे बोल सकते हैं? जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे क्रिया के भेद। क्रिया के दो भेद होते हैं, पहला सकर्मक क्रिया और दूसरा अकर्मक क्रिया। तो सकर्मक क्रिया क्या है? जिन क्रियाओं के साथ कर्म लगा हो और क्रिया का फल कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता हो, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे बबीता किताब पढ़ रही है, तो बबीता कौन है? कर्ता। किताब क्या है? कर्म। और पढ़ रही है क्या है? क्रिया। खरगोश गाजर खा रहा है, तो खरगोश करता है, गाजर कर्म है और खा रहा है क्रिया। रानी ने चाय बनाई, तो रानी कौन है? कर्ता। चाय कर्म और बनाई क्रिया। अब सकर्मक क्रिया की पहचान कैसे होती है? वाक्य में क्रिया के साथ क्या या किसे प्रश्न करने पर जो उत्तर प्राप्त होता है वह कर्म कहलाता है। जैसे बबीता क्या पढ़ रही है, तो उसका उत्तर क्या है? किताब। खरगोश क्या खा रहा है, तो उत्तर क्या है? गाजर। रानी ने क्या बनाया, तो चाय। इन वाक्यों में किताब, गाजर, चाय कर्म है। अब पढ़ेंगे अकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं का कार्य और फल दोनों कर्ता में ही रहे उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे बच्ची सो रही है, निशा हंस रही है, कुत्ता भौंक रहा है, तो कर्ता है और क्रिया है, कर्म नहीं है। इन वाक्यों में क्या तथा किसे लगाकर प्रश्न करने पर हमें कोई उत्तर नहीं प्राप्त होगा, तो इसलिए ऐसे वाक्यों को हम क्या कहते हैं? ऐसे क्रिया को हम कहते हैं अकर्मक क्रिया। अब हम पढ़ेंगे काल के विषय में। अब यहाँ जैसे कुछ वाक्य दिए हैं, सरिता खाना खा रही थी, सरिता खाना खा रही है और सरिता खाना खाएगी। तो खा रही थी से, थी शब्द से क्या पता चल रहा है? बीते हुए समय का। खा रही है से चल रहे समय का और खाएगी से आने वाले समय का। तो इन वाक्यों में प्रयुक्त क्रिया शब्दों से जाना जा सकता है कि क्रिया किस समय हुई है। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का पता चलता है उसे हम काल कहते हैं। और काल के भेद कितने हैं? काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल।
तो भूतकाल क्या होता है? जब हम किसी कार्य को कर चुके हैं, कार्य जब हो चुका है तो उसे भूतकाल कहते हैं। जब कार्य चल रहा है तो उसे वर्तमान काल और उसी तरीके से कार्य होगा, आने वाले समय में होगा तो उसे भविष्य काल कहते हैं। भूतकाल की परिभाषा देखेंगे। क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का पता चले, उसे हम भूतकाल कहते हैं। जैसे रोहित ने गाना गाया, राधा नाची थी, बालक खेल रहे थे। इसी प्रकार वर्तमान काल क्रिया का वह रूप जिससे यह पता चले कि कार्य हो रहा है, उसे हम वर्तमान काल कहते हैं। जैसे सुधा खाना खा रही है, रमन खेलता है, अम्मा चाय बना रही है। भविष्यत काल क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य आगे आने वाले समय में होगा, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे पिताजी दिल्ली जाएँगे, सुमन किताब पढ़ेगी, आज बारिश होगी। तो यहाँ पे काम के आगे आने वाले समय में होने का पता चल रहा है, इसीलिए इसे क्या कहते हैं? भविष्यत काल। तो आज हमने क्रिया और काल दोनों को पढ़ लिया है। तो आज आपको इस चैप्टर को टू टाइम रीड करना है और उसके बाद इसके जो अभ्यास प्रश्न है उन्हें स्वयं से भरना है और इसका पिक खींच के ग्रुप में सेंड करना है।